नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो 90 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है, यानी अंडर 100 है और ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट हुआ है। जब भी हमने ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट देखे वो स्टॉक मल्टीबैगर रहा है, थोड़े बहुत टाइम कंज्यूम तो यहाँ होते दिख सकता है, लेकिन medium to long term prospect से ऐसे बहुत सारे स्टॉक हैं जिसने ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट के बाद 200 टू 500, 1000 परसेंट तक के रिटर्न भी दिए हैं। इस स्टॉक में जिस स्टॉक को डिस्कस करूंगा वो स्टॉक है S P I C, Southern Petrochemical company का नाम है। तो इसके इन डेप्थ एनालिसिस को समझिए, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें जो कि बिल्कुल फ्री है, और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। टेलीग्राम इस समय एक्टिव टेलीग्राम है तो उसको जरूर ज्वाइन करें, नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे। और जो शेयर मैं सजेस्ट कर रहा हूं ब्लाइंडली फॉलो नहीं करेंगे, लिवरेज पे नहीं खरीदेंगे, दो तीन दिन वॉच आउट करेंगे, आपको बेटर लगे तभी पोजीशन लेंगे। नायका में हमारे एक फॉलोअर ने क्या करा, जिस दिन मैंने सजेशन दिए उसी दिन जाकर के लिवरेज पे खरीद लिया, वो स्टॉक 224 से 210 आ गया। अब वो दिन में 10 मैसेज कर रहा है, sir whether I should hold और एग्जिट, ऐसा करके वो मैसेज कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि सर हमारा जो <clears throat> ब्रोकर है वो कह रहा है सेल कर दो, सर मुझे समझ नहीं आ रहा है, आप बताएं। मैंने कहा भाई ऐसा गलती मत करो, खुद से सोच लो और लेने से पहले बताते नहीं हो, ले लेते हो तो होल्ड करें, एग्जिट करें। उसने लिवरेज पे माल लिया हुआ था, लॉस लगभग 3 लाख चल रहा था। मैंने फिर बहुत परेशान देखने के बाद कहा कि होल्ड करो, पैनिक मत करो। और अगर आपका जो ब्रोकर है वो अगर इतना ही समझदार होता तो वो साला ब्रोकर नहीं होता, वो क्या होता, वो भी एनालिस्ट होता। तो मैं चाहूंगा कि आप परेशान ना हो, आप खुद से एनालाइज करें, सजेशन के अगले दिन ही 9:15 पे लेने से बचें, थोड़ा एनालाइज करें, बेस्ट पॉसिबल प्राइस लेने की कोशिश करें। और बाद में ये हुआ कि उसके बाइंग प्राइस पे नायका आते हुए दिखा है। तो एस पी आई सी स्टॉक को भी कुछ ऐसा गलती नहीं करें, अभी लिवरेज पे नहीं लेंगे, ग्लोबल बाजार वीक है, डायरेक्ट 9:15 पे नहीं खरीदेंगे, थोड़ा बेटर प्राइस लेने की कोशिश करेंगे, वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे। तो ये जो Southern Petrochemical Industry Corporation Limited है वो 90 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। अगर मैं इसके फंडामेंटल दिखाऊं <clears throat> तो यहां देखोगे मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग करता है यूरिया और नाइट्रोजीनियस केमिकल फर्टिलाइजर का, जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। और इसके अलावे देखो तो फंडामेंटली काफी बेटर है। यहाँ फंडामेंटली अगर मैं दिखाऊं तो ये कंपनी काफी छोटी कंपनी है, यानी 1840 करोड़ का पीई 10 है, जबकि इंडस्ट्री पीई 24 है। आरओसी आरओई बेटर है, बुक वैल्यू बेटर है। यहाँ देखेंगे डिविडेंड पेइंग कंपनी है, ईपीएस ठीक ठाक है, डेट टू इक्विटी देखेंगे तो वो काफी नॉमिनल है। इसके अलावे जो क्वार्टरली नंबर रहा था यहाँ देखें तो सेल्स काफी आउट परफॉर्मिंग रहे थे। इसके अलावे जो प्रॉफिटेबिलिटी रही थी वो काफी बेटर रही थी। हमेशा से यहाँ देखेंगे तो कंपनी जो है काफी ग्रो करते दिख रहा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर भी देखें तो 2013 से 24 के अंदर में कंपनी के सेल्स जो हैं वो तो कंसोलिडेट ही रहा है। लेकिन यहां अगर मैं आपको इस कंपनी में देखें तो 2013 में भी कुछ यही नंबर थे और 2024 में भी यही नंबर है, यानी 10 साल का लगभग ये कंसोलिडेशन है और इस समय ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करते दिख रहा है। ओपीएम देखें तो काफी ओपीएम सुधरते हुए दिखा है और मुझे लग रहा है कि यहाँ से एक बड़े टर्न अराउंड स्टोरी के तरफ ये कंपनी जाते दिख रहा है। यहाँ देखें कंपनी ने कैपेक्स भी करे हैं और जो कंपनी कैपेक्स करती है वो मेरे रडार पे होता है, ये भी एक क्राइटेरिया है। प्रमोटर होल्डिंग देखेंगे तो एज इट इज है, पिछले कुछ सालों में देखेंगे या मैं ईयरली ही दिखा देता हूं तो यहाँ देखेंगे तो प्रमोटर ने होल्डिंग बढ़ाए हैं 17 से 23 में। यहाँ देखेंगे एफआई की होल्डिंग थोड़ी बहुत आई है जो कि नहीं के बराबर था। डीआई ने अपने होल्डिंग थोड़े बेचे, लेकिन यहाँ देखेंगे तो थोड़ा क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे एड ऑन हुआ और पब्लिक की होल्डिंग थोड़ी बहुत घटती दिखी है। तो फंडामेंटली हमने देखा कि 10 साल का एक बड़ा टर्न अराउंड कंपनी में होते दिख रहा है। <clears throat> अब आगे इस स्टॉक में चार्ट को देखेंगे और समझेंगे कि टेक्निकली क्या दिख रहा है। तो ये मैंने लाइनर वाला चार्ट निकाला है। लाइनर चार्ट पे भी ये सिक्स मंथ का चार्ट है। कितने मंथ का? सिक्स मंथ का। ये लगभग 2000 के आसपास का ये consolidate higher high higher low था और ये लेवल यहाँ ब्रेकआउट रिटेस्ट, फिर ये ब्रेकआउट, फिर रिटेस्ट और फिर ये ब्रेकआउट। तो प्रोबेबली क्या है कि ये ट्रेंड यहाँ से आउट परफॉर्म करते दिख सकता है। अगर मैं मंथली टाइम फ्रेम पे भी दिखाऊं तो मंथली टाइम फ्रेम पे देखो तो पहले तो ये ट्रेंड लाइन है जिसको रिस्पेक्ट कर रहा है, हायर हाई हायर लो, और प्रोबेबिलिटी क्या है 110 120 जैसा लेवल दिखेगा। और टेक्निकली जब तक 70 के नीचे नहीं आए तब तक ओवरऑल ट्रेंड क्या है, स्ट्रांग है। और इसी ट्रेंड को अगर मैं आपको जो कैंडल वाला है उस कैंडल वाले पर भी देखेंगे तो यहाँ आप क्या पाएंगे कि एक कंसोलिडेट जोन दिख रहा है। यहाँ से देखो कंटिन्यूअस कंसोलिडेट जोन में दिख रहा है और प्रोबेबिलिटी क्या है कि पहला यहाँ देखो तो एक ब्रेकआउट जैसा होते दिख रहा है। यहाँ देखेंगे तो एक ब्रेकआउट होते जैसा दिख रहा है। पहला टारगेट यहाँ से लगभग लगभग 110 तक का और इसके ब्रेकआउट पे बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट करेंगे। वीकली टाइम फ्रेम पर भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो वीकली टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे तो नीचे के लेवल को कंटिन्यूअस रिस्पेक्ट कर रहा है। ये लेवल देखेंगे कंटिन्यूअस रिस्पेक्ट कर रहा है और ये रेजिस्टेंस है जिसको मल्टीपल टाइम इस स्टॉक ने ब्रेक डाउन करे, ये फॉल्स ब्रेकआउट रहा। अगेन इस लेवल को रिट्रेस और यहाँ तो मुझे लगता है इन बिटवीन 70 टू 90 धीरे धीरे आप चाहें तो एकुमुलेट करें और ये स्टॉक 120 टू 200 का पोटेंशियल टारगेट दिखेगा। और जब तक ये स्टॉक 64 के नीचे नहीं जाए ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है। फिर मैं कहूंगा मंडे को डायरेक्ट बाइंग मत करना, 70 टू 90 का बेटर जोन दिख रहा है और एक अपॉर्चुनिटी का वेट करना। हालांकि इस स्टॉक को वॉच लिस्ट पे ले लो, मुझे एक बेटर अपॉर्चुनिटी दिखता है। तो thank you for watching this video, I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा।